हम हैं दिवांशु और सोनिया, हम गाड़ी में बैठ चुके हैं और हम हम आए हुए हैं Dwarka Sector 12 में Sidhi Vinayak Mandir में, जिसका मेन मंदिर तो खैर बॉम्बे में है, बट यहाँ पे Delhi में भी Sector 12 में हम Dwarka के। मैंने गाड़ी पार्क कर दी है। ये मैं बाहर का एरिया दिखा दूँ थोड़ा सा। That's my car, जो गाड़ी खड़ी हुई है मेरे सामने, पुलिस वालों की गाड़ी खड़ी हुई है, शायद कोई दर्शन लेने आया होगा। ये मेन जो रोड है यहीं पे पार्किंग होती है, स्पेशल पार्किंग नहीं है इसकी। ये Sector 12 dwarka में है। ये पुजारी के बा, ये बाहर जो है फूल वाले हैं, ये भाई साहब बैठे नहीं अभी। ये टाइमिंग आप देख सकते हैं, मैं बता दूं सुबह जो है पाँच बजे से लेके दोपहर के बारह बजे तक खुलता है और शाम को चार बजे से लेके नौ बजे तक मंदिर खुलने का समय है। यदि आप इस दौरान आते हैं तो बहुत अच्छी बात है। आ, ये सामने जो है विशाल मूर्ति है, मैं आपको दिखाऊंगा, बट इसको दिखाने से पहले मैं चाह रहा था लेफ़्ट में जाके थोड़ा सा एक छोटा सा आ, मतलब मूर्तियाँ रखी हुई हैं, हम इन्हें और देख लेते हैं। ये हनुमान जी की मूर्ति है, शेरावाली माता। तो ये थोड़ा सा हम घंटी बजा देते हैं, ईश्वर से प्रार्थना करते हैं, thank you God for everything, आपने जो कुछ दिया बहुत अच्छा दिया। आराम से मैं आ गया यहाँ पे, अभी सुकून से घर चले जाऊँगा थोड़ी देर में। ये देखें आप, ये आप देख सकते हैं लॉर्ड गणेशा, गणेश भगवान, हम सबको ब्लेस कीजिए, हम सब खुश रहें, सेहतमंद रहें, हमारी फैमिली से रिलेशन अच्छे रहें, अच्छे कर्म करते चलें, जीवन एक खुशहाल जीवन हम जिए आराम से और एक तंदुरुस्त सेहत के साथ, चेहरे पे मुस्कुराहट के साथ। ये देखते हैं मंदिर कब बना है। ये twenty third of ninth month दो हज़ार बारह में बना है। ये गणेश जी का जो वाहन होता है आप देख सकते हैं, चूहा और मोदक, लड्डू, अच्छा खैर ये तो लड्डू है। <laughs> तो ये आप देख सकते हैं, ये है 51 feet tall lord Ganesha statue. जी हाँ, इक्यावन फीट जो है इसकी हाइट है, 2012 में बना था। यहाँ जो है मैं बैक साइड से दिखाने की कोशिश करता हूँ, चलें आपको। इसकी खासियत ये है कि यहाँ पे ना जब Ganesh Utsav होता है, गणेश विसर्जन गणेश विसर्जन का जो फेस्टिवल होता है, तब यहाँ पे बहुत अच्छी सजावट होती है, बहुत अच्छी खासी भीड़ होती है, लोग आते हैं। तो मैं कोशिश करूँगा कि उस फेस्टिवल दौरान भी एक बार यहाँ पे आके वीडियो शूट करूँ। मेरी वाइफ कह रही थी कि चलें शिवलिंग पे जो है जल अर्पण किया जाए, तो मैंने कहा ठीक है। पहले हम दोनों ने साथ में किया, फिर मैंने उसे कहा कि आप करें, मैं थोड़ा सा आपको वीडियो में शूट करना चाह रहा हूँ, तो उन्होंने कहा ठीक है। तो बस अभी हम यहाँ से निकलेंगे थोड़ी देर में। हनुमान मंदिर है एक Sector 23 में, वहाँ जाके वहाँ भी दर्शन ले लेंगे और उसके बाद अपना घर की तरफ हमारी जो रुखसत हो चलेंगे हम। Bye bye Lord Ganesha, thank you, आपने हमें यहाँ बुलाया और हमें बहुत अच्छा लगा आपके पास आके और आपका आशीर्वाद लेके। मुझे उम्मीद है आप सबको वीडियो जो है पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आता है आपको तो कमेंट सेक्शन में जाके थोड़ी सी मोहब्बत दीजिएगा इस वीडियो को।